नमस्कार, मैं हूं AshishDubey, TV nine Bharatvarsh के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बात करेंगे चीन की navy की। यूं तो चीन की पीएलए को लेकर Jinping की ओर से अब तक जो कुछ भी दावे किए गए हैं और उनकी जो कुछ हकीकत है उससे आप बखूबी वाकिफ हैं, लेकिन चीन की navy को लेकर जो आज अपडेट हम आपको बताने वाले हैं वो सच में आपको हैरान कर देगी, क्योंकि चीन की navy इस कदर इतनी तेजी से बढ़ रही है कि आने वाले वक्त में चीन समंदर की लहरों पर एक खतरनाक जहां को बसाने के बारे में सोच रहा है, जो दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है।
पूरी दुनिया जानती है कि चीन दक्षिण चीन सागर यानी कि south china sea से लेकर हिंद महासागर तक अपनी सैन्य ताकत को बढ़ा रहा है और भारत को घेरने की कोशिश में लगा है। तो दूसरी तरफ पाकिस्तान के साथ मिलकर Jinping पूर्वी एशिया से अफ्रीका तक जाल बिछा रहे हैं, जिसके चलते चीन की नीयत को लेकर भारत भी चौकस बना हुआ है और उसकी हर चाल पर नजर रख रहा है। इस बीच चीन को लेकर ऐसी जानकारी सामने आई है जिसने दुनिया के कई देशों की चिंता बढ़ा दी है।
German Navy के प्रमुख ने चीन की navy को लेकर कई चौंकाने वाले खुलासे कर दिए हैं। उन्होंने बताया है कि चीन की navy का आकार इतनी तेजी से बढ़ रहा है कि वो हर आने वाले चार साल में अपनी navy को इतना बड़ा बना लेता है जितनी कि फ्रांस की वर्तमान में navy है, जो कि सच में एक चिंतनीय और विस्फोटक विषय है।
जर्मन नौसेना प्रमुख KayAchimSchonbach ने सिंगापुर में दिए अपने बयान से दुनिया को आगाह करने का काम किया है। जर्मन नौसेना प्रमुख का यह बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब चीन सैन्यकर्मियों की संख्या के लिहाज से अभी भी दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है। चीन की नौसेना को लेकर ये तथ्य भी सामने आए हैं कि इसमें मासिक आधार पर जहाजों को बेड़े में शामिल किया जाता है। चीनी नौसेना की ताकत में बेहिसाब इजाफे को लेकर जर्मन नौसेना प्रमुख ने चिंता जाहिर की है और चीन से अंतर्राष्ट्रीय नियमन आधारित व्यवस्था का पालन करने की अपील की है। हालांकि चीन ने इन आरोपों को बेबुनियाद करार दिया है और दावा किया है कि वो विश्व शांति का निर्माता है।
दरअसल Germany की एक डेटाबेस कंपनी जिसका नाम स्टेटका है, उसकी हालिया रिपोर्ट में पीएलए को दुनिया की सबसे बड़ी सेना करार दिया गया है, जबकि चीन की navy को सबसे तेजी से बड़ी होने वाली navy बताया गया है।
सच तो यह है कि साल दो हज़ार इक्कीस के आंकड़े बताते हैं कि चीनी सेना के कुल कर्मचारियों की संख्या जहां तकरीबन इक्कीस लाख से ज्यादा है, तो वहीं चीनी नौसेना को मौजूदा वक्त में दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली नौसेना माना जाता है। बताया जाता है कि राष्ट्रपति शी Jinping एक सैन्य सिद्धांत के तहत चीनी सेना का विकास कर रहे हैं, जिसमें वहां की नौसेना और वायुसेना भी शामिल है। चीन south china sea के अधिकांश हिस्सों पर जहां अपने दावे करता है, वहां उसने अपनी सैन्य क्षमताओं का विकास किया है और इस एरिया में अन्य दावेदारों के सामने चुनौती पेश की है। इन दावेदारों में वियतनाम, फिलीपींस, मलेशिया, ब्रुनेई और ताइवान भी शामिल हैं। अमेरिका सहित कई देश चीन पर दक्षिण चीन सागर में अतिक्रमण करने का आरोप लगाते रहे हैं। चीन का यह बयान दक्षिण चीन सागर में बढ़ती उसकी गतिविधियों और इसको लेकर अंतर्राष्ट्रीय चिंताओं के बीच आया है, जो बताता है कि चीन की आखिर नीयत है क्या।
वहीं दूसरी ओर चीन के विदेश मंत्रालय ने जर्मन नौसेना प्रमुख के बयान पर स्थिति स्पष्ट कर दी है। उन्होंने साफ तौर पर संकेत दिया है दुनिया को कि जब तक कोई देश चीन की अखंडता, संप्रभुता और वहां के हितों के खिलाफ कदम नहीं उठाता है, तब तक उसे चीन की सैन्य क्षमताओं से डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि चीन अपने हितों की रक्षा के लिए अपनी सैन्य ताकत में इजाफा कर रहा है। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें और देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से बाखबर रहने के लिए tv nine Bharatvarsh को सब्सक्राइब करें।
कोरोना धर्म नहीं देखता, जात नहीं देखता, अमीर गरीब ऊंच नीच नहीं देखता कोरोना। कोरोना सिर्फ मौका देखता है, लेकिन आप उसे मौका मत दीजिए। बस इतना कीजिए, जब कभी दफ्तर से, बाजार से घर लौटिए तो इतना ख्याल जरूर रखिए कहीं आपके साथ कोरोना आपके घर तो नहीं जा रहा। भूलिए मत, कोरोना अभी जिंदा है।